नमस्कार आदाब आप देख रहें निउसलेंड कोलकाता हम आपको बता दे आज सुबा से ही पूरे सहर हावडा और कोलकाता के आसमानों में बादल चाही रही मौसम विवाग के चितावनी थी जैसे के बादल चाही रहेंगे और हल्की बुदाबुदी हो सकती है मगर आज सुबा से ही सहर हावडा के मुक्तलिब जगों पर जोड़तार मुशलाधार बारिश होई आज नवमी है नवमी के दिन लोगों ने सुबा सवेरे पूजा अर्चना की और उसके बाद नए कपड़े लेकर एक ऐसी जगह पर उन्हें आसरा लेना पड़ा जहां वो ब बारिश की पूजा की नवमी के दिन लोगों को बारिश से अतास होना पड़ा क्योंकि बारिश सुबा सवेरे ही होनी शुरू हो गई और बारिश के वज़ा से लोगों का इधर उदर जाने का घूमने का प्रोग्राम कुछ अलग तलग हो गया इतनी सदीद गर्मी और ये बारिश उपर से पूजा पंडार रास्तों पे सडकों पे जमें जगा जगा पे बारिश की पानी जिसके वज़ा से गूमने वाले लोगों में थोड़ी हतासा देखने को मिल लई है पिलाल मौसम विवाग के सुचना के अनुसार आसमान में बादल चाय रहेंगे और कई जगों पर बारिश हो सकती है जो सहर कूलकाता और हावडा के बीच में है जैसा कि हम अपने चैनल के मातम से आपको दिखा पा रहे हैं आप देख सकते हैं आसमानों में बादल चाया और बारिश जो है वो अपना टांडफ कर रही है नमस्कार आदाब आप देख रहे हैं न्यूज लैंड कोलकाता हम आपको बता दे आज सुबह से ही पूरे सहर हावडा और कोलकाता के आसमानों में बादल चाय रही मौसम विवाग के चितावनी थी जैसे के बादल चाय रहेंगे और हल्की बूदाबूदी हो सकती है मगर आज सुबह से ही सहर हावडा के मुक्तलित जगों पर जोड़तार मुशलाधार बारिश हुई आज नौबमी है नौबमी के दिन लोगों ने सुबह सवेरे पूजा अर्चना की और उसके बाद नए कपड़े लेकर एक ऐसी जगह पे उन्हें आस्रा लेना पड़ा जहां वो बारिश से न भीख सके जैसा कि आप देख सकते हैं काफी तेज बारिश हुई जीला होडा के मुक्तलित जगों पर इस बार की पूजा की नौबमी के दिन लोगों को बारिश से अतास होना पड़ा क्यूंकि बारिश सुबह सवेरे ही होनी शुरू हो गई और बारिश के वज़ा से लोगों का इधर उज़र जाने का घूमने का प्रोग्राम कुछ अलग तलग हो गया इतनी सदीद गर्मी और ये बारिश उपर से पूजा पंडार रास्तों पे सडकों पे जमें जगा जगा पे बारिश की पानी जिसके वज़ा से गूमने वाले लोगों में थोड़ी हतासा देखने को मिल लई है पिलाल मौसम विवाग के सूशना के अनुसार आस्मान में बादल चाय रहेंगे और कई जगों पर बारिश हो सकती है जो सहर कोलकाता और हावडा के बीच में हैं जैसा कि हम अपने चैनल के मातम से आपको दिखा पा रहे हैं आप देख सकते हैं आस्मानों में बादल चाया हुआ है और बारिश जो है वो अपना टांडव कर रही है